नमस्कार दोस्तों मैं समीर दोस्तों आप सभी वाटसथ चलाते होंगे और आपने देखा होगा कि हो सकता है कि आपके वाटसथ में कोई फोटो या वीडियो दिख रहा हो लेकिन आपके गैलरी में या एल्बम में नहीं दिख रहा हो तो उससे gallery या album में कैसे देखा जाए इसके लिए हमें क्या setting करनी पड़ेगी यह हम देखेंगे प्लस साथी साथ एक चीज और कि यदि माले जो कोई particular रेक्टी आपको कोई गंदे या अश्लील फोटो और वीडियो भेज रहा है तो उन फोटो और वीडियो को गैलरी में दिखने से किस तरीकी से रोका जाए इसके लिए क्या setting करनी पड़ती है यह हम चलके देखेंगे चलते हैं स्क्रीन के और और दोस्तों यदि आप चैनल पढ़ना हो तो प्लीज सबस्ट्राइब परके बैल दबाना पिल्कुल न भूले सबसे पहले हम जाएंगे वाट्सेप पर इससे हमने उपन कर लिया उसके बाद हम यहां त्री डॉट्स पर टच करेंगे फिर settings इसके बाद हम second वाले option chats पर आएंगे और यहां पर आने के बाद यह जो लिखा हुआ है यहां पर media visibility यदि यह off है इससे आप on कर लिजे जब यह option on हो जाएगा अब जो media याने के photo और video आपके वाट्सेप पर दिखाई दे रहे हैं वो आपके gallery में भी देखने लग जाएंगे यहां से आप इसे on कर लिजे और यदि मालीजे आप चाहते हैं कि आपके photo और video ना दिखें तो आप इसको off ही रखिए लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इसे on कर लिजे ठीक है दोस्तों यह तो हुई एक चीज़ अब देखते हैं दूसरी चीज दूस्तों यदि आप चाहते हों कि किसी व्यक्ति के photo और video आपके gallery में ना शो हो तो उसके लिए आप सबसे पहले उस व्यक्ति के photo पर touch करिए हम रंजीत को touch करते हैं यहाँ पर इनकी photo नहीं लगी है कोई बात नहीं इसके बद हम जाएंगे i button पर यहाँ पर आने के बाद आप जाएंगे media visibility पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है show newly downloaded media from this chat in your phone's gallery यह default yes है इसका मतलब यह है कि आपको इनकी भेजी हुई photo और video दिखाई देंगी आप yes पर रखेंगे तो आपको दिखेंगी और इभी आप नहीं चाहते हो तो आप इसको कर दीजे नो और उसके बाद okay अब यह वंदा आपको जो भी photo और video भेजेगा आपके gallery में नहीं show होगी ओके दोस्तों उमीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो लाइक करेगा मिलते हैं नए वीडियो में